अपना ब्रेक अप हो जाने के बाद एक लड़की को सूपर पावर मिल दिया जिसो टाइम को स्टॉप कर सकता है टाइम स्टॉप करकर लोगों के साथ वो कुछ भी कर सकता था अगर आपको वीडियो अच्छ रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बीना किसी तरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हैं हम हमारे मेन क्यारेटर बेन का ब्रेक अप देख सकते हैं जिस लड़की से उसका ब्रेक अप हो रहा था सुजी कि उसकी फर्स गर्फेंड थी तो उसके साथ बिताए हर पल उसे याद आ रहे थे वो अंडर करता है कि उसका ब्रेक अप हुआ कैसे एक पल में तो एक साथ थे एक दुसरे को आई लवे पूल रहे थे और नेक्स्ट वीक सुजी किसी और के साथ थी तो शायद उसको भी आई लवे पूल रहे हो की पर इसका कोई भी मिनिंग नहीं है बेन के फ्रेंड का नाम तो शौन शौन उसे समझाने की कोशिश करता है उसे सिर्फ एक बेटर आप्शन मिल गया इसी वज़े से उसके पास हो चलीगे उसके बारे में तुमें ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए तुम किसी ब्यूटिफुल से लड़की को टेट करो फिर सुजी को जेलस लगेगा और तुमारे पास हो वापस आ जाएगी शौन का लड़कियों के साथ एक्सपिरियंस बहुत ही घटिया था हर लड़कियों से मार कर चली जाती थी तो उसके एड़वाइस बेंड नहीं ले सकता शौन आर्टिस बनना जाता है जब भी उसकी ड्राइंग लास होती थी तो हमेशा लड़कियों को ही ड्राव करता था हमेशा उसे सुजी की याद आती रहती थी एक रात उसने उसे कॉल किया उसने पूछा कि क्या हम फिर से एक साथ रह सकते है सुजी ने उसे मना कर दिया वो दिन रात अपने बेड में पड़ा रहता था सुजी के जाने के बाद जैसे उसको ऑक्सिजन चला गया था स्लोली स्लोली उसकी नीन भी चली के उसने सोने का बहुत ट्राइ किया पर फिर भी वो कर नहीं पाया अब सड़नली उसके पास 8 एक्स्टा आवर्ज थे वो अलग-अलग चीजे ट्राइ करता था पर फिर भी टाइम पास नहीं होता था वो कुछ भी करे सुजी की याद हमेशा उसके साथ रहती थी एक राद वो ग्रोसरी लेने के लिए क्या हुआ था वहाँ पर नोटिस देखता है कि उन्हें काम करने के लिए स्टाफ की जरुवत थी बेन को नीन नहीं आती तो आठ एक्स्टा गंटे पिताने के लिए यहाँ पर वो जॉब कर लेता है वहाँ कि जब मैनेजर कुछ ने देखा तो मैनेजर पहले फुटपॉल का प्लेयर हुआ करता था अब यहाँ का मैनेजर है यह देखकर बेन रियलाइज करता है कि लाइफ इसी तरीके से बहुत फास्ट गुजर जाएगी पर इसके लिए वो कुछ कर भी नहीं सकता बेन के साथ एक लड़की काम करती थी इसका नाव था शैरन बेन ने नोटिस किया कि उसका मैनेजर शैरन के साथ बहुत ही अजीब तरीके से पेश आता है शैरन को यह बात अनकमफरड़बल लगती है अपना जॉब करते हुए बेन ने हमसे कहा कि हाँ सुपर मार्केट में टाइम बहुत ही स्लूली जाता है इसको ज़रा फास्ट करने के लिए हम एंपलोईज अलग-अलग चीज़े करते है हर एक की अलग-अलग मेथड है जैसे शेरन कभी भी टाइम नहीं देखती है जब वो बाच देखती है तो टाइम बहुत ही स्लू गुजरता है इस वज़े से हमेशा उसे कवर अप करकर रखती है यहां काम करने वाले उसके और दो फ्रेंड से पैरी और मैट यह हमेशा एक दुसरे के साथ गेम्स कहलते रहते है कभी यह शॉपिंग मॉल में रेस लगाते है तो कभी लड़कियों के सामान में कुछ अलग सी चीज़े रख देते है इसी तरीके से हर कोई टाइम पास करता था और बेनने का मेरा तरीका कुछ अलग ही है जब उसका ब्रेकप हुआ तो उसके लिए टाइम गुजारना बहुत ही हाड़ था तो एक सूपर पावर उसमें आ गई यह सूपर पावर थी टाइम को स्टॉप कर पाने की वो अपनी पावर से सब को स्टॉप कर देता और सारी चिसे घूमने लग जाता सूबर मार्केट की सारी ब्यूटिफुल लड़कियों को नोटीस करता था उसे लगता है कि लड़कियों में अलग से ही पावर होती है वो जब चोटा था तो एक foreign student उनके घर में रहने के लिए आई हुई थी वो बहुत ही beautiful थी वो हमेशा उसे ही देखता रहता था बेंच जब यह time stop करता था तो हमेशा लड़कियों की new drawing करता था उसने एक novel में पढ़ा था कि लड़कियों को painter के साथ affair करना अच्छा लगता है क्योंकि उनकी beauty जैसी है वैसे हो देख सकते है ऐसे ही बेंच drawing करते हो अपना time गुजरता था और जब वो unpause करता तो बहुत सारा time गुजर जाता अगले दिन बेंच से मिलने के लिए उसका friend Sean आया Sean को पता था कि अब भी बेंच अपने इस girlfriend के वारे में सोच रहा है वो उसे कहता है तुम्हें जल से move on करना चाहिए Sean हमेशा उसे यही बात कहता रहता है तो इस moment को भी वो pause कर देता है अच्छोन में Ben और Sean यह 55 से बहुत अच्छे friends थे जब Sean की मदर घर से चली जाती तो दोनों मिलकर nude magazines देखते एक दिन चब बेंच दोनों देख रहे थे Sean की मदर वापस आके वो इन दोनों की friendship को अलग ही समझती है आज Sean Ben से कह रहा था तो मैं strip club विगरा मेरे साथ चलना चाहिए सुनकर Ben को अपने बजबन का एक किसा याद आता है उनकी स्टेट पर एक लड़की थी जो पैसो के लिए nude होती थी यह सारे friends लाइन लगा कर उसे मिलने के लिए जाते थे इसके बाद हम देखते है अगले दिन Ben और Sharon की नजरों से नजरे मिली थी लॉकर रूम में Sharon को ज़रा भुक लगी थी तो Ben का सैन्विच मांग लेती है सैन्विच का पिकल Sharon के गाल पर लग गया था जैसे कि Bollywood movies में होता है वैसे एक romantic सा इनका moment हुआ ये moment Ben जाने नहीं देना चाहता था इसे freeze करकर रखना चाहता था पर Sharon चली के तो Ben कुछ भी कर नहीं पाया उसे अच्छा लग रहा था कि सुजी से move on करकर अब वो Sharon को like करने लग गया है तो भी उसके friend ने discuss कर रहे थे मैट कहता है आज मैंने Sharon को date के लिए पूछा मैट इसके लिए बहुत excited था पर Ben को बहुत बुरा लगता है Benam से कहता है हमेशा मेरे साथ ऐसे चीज़े होती रहती है तो जिसको भी like करता है उससे दूर चले जाते है वो जब छोटा था तो अपनी teacher को like करता था पर teacher के साथ कुछ भी हो नहीं सकता उसकी और एक classmate थी जिसको बहुत like करता था एक दिन उस लड़की का accident हो गया उसके plaster पर हर कोई graffiti बनाता था Ben हमेशा उसे देखता रहे था तो उस लड़की ने उसे approach किया Ben ने भी अपनी signature उस plaster पर बनाई जब उस लड़की का plaster निकला तो उसका पूरा हाथ हेर से भर गया था सब लोग उसे चिड़ाने लग गए वो अखिली पढ़ गई थी तो Ben उसके पास आकर बेटा कहा कि तुम जैसी हो वैसे ही beautiful हो इसके बाद एक girlfriend boyfriend बन गए थे एक दिन Ben ने उसे school के पीछे बुला उसके पास आई और पुछती है क्या तुम मुझे किस करना चाहते हो Ben कहता है कि हाँ पर कल तुम मुझे यहाँ मिलना कल school में कोई भी नहीं होता कल holiday था तो उन्हें कोई भी disturb नहीं करता और Sharon आज movie देखने के लिए जाने वाले है Sean ने का कि वो सिर्फ as a friends movie देखने के लिए जा रहे होंगे उनके बीच में कुछ है ऐसा कमपल सीरी नहीं पर जब next day Ben काम पर जाता है तो Matt अपने friends से Sharon के बार में बात कर रहा था वो बता रहा था कि वो और Sharon कल रात intimate हुए Ben का दिल तुच जाता है इसे moment पर उनके manager उनके पास आए कहते है मेरे एक old friend के साथ मैंने bet लगाई थी उसके team के साथ हम सब को मिलकर football खेलना है इस football match पर Matt को support करने के लिए Sharon भी आई हुई थी इन में से किसी को भी football केलना आता नहीं था तो बहुत ही बुरी तरीके से हार रहे थे opposite team के 26 गोल हो गए थे वो अनके 0 ही थे Ben को बोर होने लग जाता है तो time को फिर से उसने stop कर दिया Ben हम से कहता है मुझे हमेशा यहाँ पर बहुत ही जादा safe लगता है कोई भी उसे disturb नहीं कर सकता वो cafeteria में गया तो अचानक से उसे कुछ आवाज आई वो अस-पास देखने लग जाता है एक आदमी unfreeze होकर वहाँ से भाग गया Ben सिर्फ अकिला नहीं है जो time stop करकर घूम फिर सकता है घूम फिर कर Ben फिर से मैच में वापस आया इनका last goal था तो Matt ने जोर से football को kick किया तो manager की ना को तोड़ देता है उसे hospital लेकर गया Ben को कहकर जाता है कि Sharon को घर छोड़ देना Ben और Sharon फिर coffee के लिए आए Ben Sharon से पुछता है कि तुम और Matt डेट करे हो Sharon ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम सर्फ as a friend से movie देखने के लिए गए हुए थे Ben को ये बात सुनकर अच्छा लगा Sharon का एक boyfriend था उसे breakup किये हुए उसे 6 मेने कुजर चुके है Ben भी अपने breakup के बार में उसे बताता है एक दूसरे को और भी जान लेते है झाल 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 झाल